स्वती जी कि दक्छी की लाडली जिदे न ठानो तुमको शर्मिन्दा होना पड़ेगा दक्छी की लाडली जिदे न ठानो तुमको शर्मिन्दा होना पड़ेगा दक्छी की लाडली जिदे न ठानो तुमको शर्मिन्दा होना पड़ेगा बुन बुलाए पिता घर न जाओ बिन बुलाए पिता घर न जाओ तुमको शर्मिन्दा होना पड़ेगा बिन बुलाए और कहा भोले बावानी अगर तुम्हारे पिता जी तुम्हें थोड़ा सा समझते तो तुम्हें जरूर बोलाते गर पिता जी समझते जो तुम्हें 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 जरूर बोलाते तो खुशी से निमंतर पिताते और जब तुम्हें जाओगी बिन बुलाए सती जी जब मिलेगी तुम्हें घोरी नफुरत जब मिलेगी तुम्हें घोरी नफुरत दर्द दिल में उठाना पड़ेगा सती जी को समझा रहे हैं भगवान भूले बावा लेकिन सती जी को समझ में फिर से नहीं आ रहा हैं फिर से वही गल्ती करने जा रही हो समझा रहा हो सती माने जाओ बहा जाने में ना होगी भलाई लेकिन जा रही हो तो चली जाओ लेकिन मैं जब बात कहे देता हूँ कुत में समझा नहीं मिलेगा बिल्कुल समझा मिलेगा जा रही हो दच्छी की लाडिली जी दिना ठानो तुमको शर मिन्ता हो ना पड़ेगा दच्छी दच्छी की लाडिली जी दिना ठानो तुमको शर मिन्ता हो ना पड़ेगा बिन्य बुलाए पिता घर ना जाओ तुमको अपमानी शर मिलेगा बोले बाबा ने समझाया सती जी को लेकिन उनकी समझ भी नहीं आया सती जी ने कहा हम जाएंगे तो जरूर जाएंगे आपने देखा कि बाल हट त्रिया हट और एक योग हट कि तीन हट इतनी होती है कि अगर बात ठाले कि हमें ये करना है तो करना है अगर बच्चा हट कर जाए कि हमें हाती चाहिए तो चाहे मा को एक मिठी का हाती वनाना पड़े वो हाती ले करके मालेगा और अगर इस तरी हट कर जाए कि हमें पांच यर्ग साड़ी चाहिए चाहे कछू करो लेके आओ बिल्कुल और योगी और एक राजा हट कर जाए किस व्यक्ति को से बाहर निकालना है तो वो निकालके रहेगा वैसे ही योगी हुआए अगर योगी हट कर जाए कि आज पानी वरसाना है to आज पानी वरसाएंगे उनकी भी हट होती है और बाल हट ये बाल होते हैं जो सिरके अगर ये हट कर जाए कि हमें सपेद होना है तो इनको भी कोई नी रोग फाएगा सपेद होने है और नारी नारी तो एक ये होती है और एक नारी हाथ की होती है अगर यह नारी हट कर जाएं कि हमें अब नहीं चलना हैं तो कोई नहीं रोक सकता चलने से बंद होगी बिलकुल बंद हो जाएगा बंद भगवान अखी यह हट होती है इसरी के आगे तो खेर अच्छे जुक जाते हैं एक वार ऐसा हुआ हुआ है कि वारे एटा के पास में गाउं है वहांबर एक लड़की की साधी हुई अच्छा थोड़ा गौर करना आप सही बत अगली साल है अगली साल ही वही परकाब हो पड़ी लिखीद लेकिन जानती कुछ भिच अहले काक आइह और देजेती ती बीदा आई तो सोच लगी अब सब्सक्राइब काम तो करने करने हैं बिल्कुल करने पड़ेगो तपने बावी के पास गई वोली भावी अमें को यह आसी तरकी बताओ जासे हमें काम अने करने पड़े अच्छा तबावी तुम जानती हो कि हरकाओ कि वावी यह जासी नहीं होती तो गर सब्सक्राइब करने पर दूसरे को बिनने कहीं अच्छा है विट्टी आम एक बात बताए देरे तुमें बताओ जहर के रहे जो तुल्ची को पेड़ है ना जाए ले जाई हो का अपनी सस्रार और कहां ठीक है ठीक है ठीक है भावी जी ले जाएंगे फिर इसका क्या करें क इसको बीच आंगन में गाड़ लियो अच्छा के फिर भावी तोनों ने कहा जब आंगन में गाड़ होगी और जब आप सब्सक्राइब करें और पूजा करें और पूजा कहला कोई मने नहीं करें ठीक है और एक बात दियां रखियो श्या बज़े से बैठ यापरियो पू ठीक है ठीक है विन नजय काम करो सच्छा ले गई तप्यड लेके गई तुल्शी को और भीचा वीचा आगन में गाड़े लूँ और अपनी सास से पूछी मईया हम पूजा कर लो करें ने कियो नहीं लिली कियो नहीं बड़ी आया पूजा को निए अल्रास था बड़ी एक दिन अपती देवन देखो फूजा पताना कौंजी है समयरी छेवाजे नाय ड़ेकर बैठ जाते है और जब तक काम रहते है तो तक पूजा ओते काम खातम से पूजा अपना के लाव आज एक दिन हम फूजा सुनिये ले जाके और रहा एक देन पूजा सुनिये ले ले अशुए सुनिये के लाओ देखने के लाओ कि लिए कि कौन सी पूजा होते कौन से इस लोग ने जाते है जो गढवड पुराण को इस लोग है हां यह उन्हीं में पूजा कर ने जब उनकी बहु बैठी तो पीछे सो इनके अपती ते बैठी कि इसमने केल है का कि देखने इस लोग कॉंसे पड़े जाता तो बाउने पूजा शुरू करी और इस लोग पड़ेगे कैसे की तो ए पूजे तुलसी महरानी मारे सासु मेरी ने जिटानी को ए पूरे परिवार को माननों चाहती है